Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to our channel. इस वीडियो में एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज हम डिस्कस करने वाले हैं और वो ये है कि हम पूरे के पूरे print culture chapter के जितने भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, नेम्स हैं, ऑथर्स हैं, कौन क्या है, किस कंटेक्स्ट में, क्योंकि इस चैप्टर में ये भर के आया है और पॉसिबिलिटी ये है कि अगर ऑब्जेक्टिव आते हैं तो इस चैप्टर से ये नाम हमें कंफ्यूज कर देते हैं। हो सकता है कि इस एक शॉर्ट वीडियो को देख के आपके एक नंबर दो नंबर पक्के हो जाए। तो वैसे तो आपको ये जो पूरा नोट्स रहेगा इसका, इस वीडियो के अंदर जो भी मतलब मटेरियल है वो मैं आपको Telegram पे दे दूंगा और वो नोट्स देखने से भी काम चल जाएगा। वीडियो टू एक्स पर देखना, टाइम बचाना, ठीक है। आ, बाकी वीडियो के थ्रू मैं आपको एक बार बता दूंगा, अगर किसी को कुछ समझ में आया कि क्या क्या है तो वो कंटेक्स्ट सेट हो जाएगा। शुरू करते हैं फटाफट से। देखो क्या है, सबसे पहले जितने भी ऑथर्स है, बुक्स है, newspapers है या फिर उनका कोई भी काम है, ठीक है, तो वो सारा जो जो आ सकता है वो मैंने इंक्लूड करने की कोशिश करी है पूरे एनसीईआरटी के अंदर से, पूरे चैप्टर के अंदर से। तो ये सारे के सारे आपको क्या करना है, एक बार revise कर लेना है, रट लेना है अगर मैं सीधी भाषा में कहूं तो। तो देखो क्या है, आ, सबसे पहले हम चैप्टर शुरू करते हैं तो ट्रेडिशनल चाइनीज बुक के बारे में बताया गया है, जिसका नाम क्या है, अकॉर्डियन बुक है, ठीक है। फिर दूसरा, जैसे अगर आप देखोगे तो बुद्धिस्ट मिशनरीज जो है, जब वो चाइना से कहां पहुंचे थे, जापान पहुंचे थे, तो ये बुद्धिस्ट मिशनरीज क्या करते हैं, जो बुक लिखते हैं, जो फर्स्ट ओल्डेस्ट जापानीज बुक के नाम से भी अगर आ जाता है क्वेश्चन तो ध्यान रखना, ओल्डेस्ट जापानीज बुक या फिर जो बुद्धिस्ट मिशनरीज के द्वारा प्रिंट करी गई थी वुड ब्लॉक प्रिंटिंग के द्वारा, वो थी डायमंड सूत्रा, ठीक है। डायमंड सूत्रा के बाद में ये डायमंड सूत्रा का जैसे इमेज भी है। अब होगा क्या, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आएंगे नहीं आएंगे पता नहीं है, क्यों? क्योंकि हर साल ब्लफ होता रहता है कि sample papers में दे देते, फाइनल एग्जाम में नहीं देते। लेकिन लास्ट ईयर एक सेट में 2023 में एक सेट में एक क्वेश्चन आया था पिक्चर बेस्ड का, और वो उस चीज को ध्यान में रखते हुए थोड़ा सा अपन क्या करते हैं, प्रिकॉशन लेके चलते हैं, ठीक है। तो ये बुद्धिस्ट मिशनरीज डायमंड सूत्रा, कितागावा उतामारो ने एक आर्ट फॉर्म डेवलप किया था उक्यो, ठीक है। जापानीज आर्टिस्ट कितागावा उतामारो ने क्या किया, जो फ्लोटिंग वर्ल्ड है, मतलब पेंटिंग्स बनाना शुरू करी थी। जैसे वर्ल्ड में हम जो चीजें देख रहे हैं, फ्लोटिंग वर्ल्ड मतलब क्या कि वर्ल्ड में जिन चीजों को देख रहे हैं उसको पेंट करना शुरू किया, ठीक है, उसको प्रिंट करना शुरू किया, मतलब वो पेंटिंग्स को प्रिंट करना शुरू किया। कितागावा उतामारो के द्वारा जो आर्ट फॉर्म डेवलप किया था उसका नाम है उक्यो, ठीक है। तो बुक्स या फिर वर्क, इसीलिए लिखा है मैंने बुक्स, वर्क, newspaper, तो जो जो भी इंपॉर्टेंट नाम है, जो उनके काम है, वो सब इंक्लूड करते चलते हैं। आगे देखें तो एक बॉक्स के अंदर आपको जिगजी के बारे में बताया गया है। जिगजी क्या है, अब देखो मैंने हर कोना टच करने की कोशिश करी कि कहीं से भी सवाल आ जाए, तो तुम्हें ध्यान रखना जिगजी क्या है, वर्ल्ड की ओल्डेस्ट कोरियन बुक है जो कि मूवेबल मेटल टाइप से प्रिंट हुई थी। जैसे गुटेनबर्ग ने जो मूवेबल मेटल टाइप की प्रिंटिंग प्रेस डेवलप करी थी ना, तो कोरियन बुक वर्ल्ड की ओल्डेस्ट जिकजी है ये। जैसे अगर आप देखोगे तो आपके बुक में एक ब्लू बॉक्स में दी है। क्या यहां से सवाल आते हैं क्या sir? For a safer side जो जो होते चल रहा है वो अपन कवर करते चलते हैं, ठीक है। नहीं भी आएंगे, प्रोबेबिलिटी कम है, लेकिन कोई भी कोना छोड़ो मत। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं तो जैसे फिर ये सारे बुक्स और ऑथर्स प्रोमिनेंट इतने पार्ट में थे। फिर जैसे रिलीजियस रिफॉर्म वाला टॉपिक चालू होता तो वहां पे एक नाम आता है मार्टिन लूथर का। मार्टिन लूथर ने क्या किया था भाई साहब, 95 थीसिस लिखी थी, प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन शुरू किया था। तो मार्टिन लूथर एक प्रोमिनेंट पर्सनालिटी भी है, 3 नंबर के क्वेश्चन भी आ जाते हैं। लेकिन मार्टिन लूथर का काम क्या था एट द एंड, तो उन्होंने 95 थीसिस लिखे थे और कैथोलिक चर्च को चैलेंज किया था। ये मार्टिन लूथर का हो गया। उसके बाद में आप जैसे आगे देखोगे तो मार्टिन लूथर के बाद में फिर आगे जो नाम है तो कुछ नाम और भी हैं जैसे मेनोकियो वगैरह ये वो, तो वो सब आगे कवर करें मैंने। पहले हम बुक्स बुक्स की बात कर लें, बुक्स वर्क और न्यूज़पेपर की। तो जैसे ग्रिम ब्रदर्स ने क्या किया था जर्मनी में, इन्होंने सारे बच्चों के लिए फोक टेल्स गांव-गांव जाके कंपाइल करे थे। ग्रिम ब्रदर्स ने फोक टेल जो है, लोकल कहानियां, पोम्स वगैरह ये कंपाइल करी थी, ग्रिम ब्रदर्स का कंट्रीब्यूशन। हफीज, अब इंडिया वाले सेक्शन में आओगे ना तो पिछले साल पिछले साल या इसी साल शायद जो सीबीएसई ने sample papers दिया है, उस sample papers में एक सवाल आया है, एक सवाल आया है इंडिया वाला सेक्शन जहां से चालू होता है चैप्टर का, तो जयदेव के द्वारा जो गीता गोविंद लिखी गई थी, ठीक है, तो उसके ऊपर क्वेश्चन पूछ लिया था। तो हम पर्टिकुलरली अगर समझ के चले कि हाँ उस एरिया से भी क्वेश्चन आ सकते हैं, तो इंडिया वाले सेक्शन में जैसे आप देखोगे तो हफीज जो है उन्होंने क्या करा था, कोर्ट पोइट थे, वो उन्होंने अपने सारे वर्क को दीवान नाम से कंपाइल किया था, तो वो हफीज के दीवान, ठीक है, ध्यान रखना ये हफीज के दीवान। ये वाली इमेज के नीचे जैसे आप देखोगे एक बार तो आपको सारा कंटेक्स्ट समझ में आ जाएगा। अब इसमें क्या है, इसमें बताया था कि ये हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट है, लेकिन वो मैन्युस्क्रिप्ट किस तरह से ब्यूटीफुली इलस्ट्रेटेड है वो बताया गया है, ठीक है। फिर जयदेव, तो जयदेव के द्वारा गीता गोविंद लिखी गई, ध्यान रखना, ठीक है, ये जयदेव के द्वारा गीता गोविंद, गीता गोविंद का एक पेज है, ठीक है। फिर जेम्स ऑगस्टस हिकी, चैप्टर में आगे बढ़ते हैं तो जेम्स ऑगस्टस हिकी का एक नाम आता है, कंफ्यूजन मत रखना, जेम्स ऑगस्टस हिकी का तो क्वेश्चन भी आया है बहुत बार। जेम्स ऑगस्टस हिकी ने क्या किया, बंगाल गैजेट वीकली मैगजीन चालू करी थी, a commercial paper influenced by none, open to all. और जेम्स ऑगस्टस हिकी मेरे मुंह से निकल गई भगवान, ध्यान है तुम्हें। तो फिर क्या करा था, वॉरेन हेस्टिंग ने इसे पनिश किया था। घबराना मत, ये जो जो नाम है ना वॉरेन हेस्टिंग वगैरह ये भी सब आगे इंक्लूड करा मैंने कि चैप्टर में नाम किस किस के, तो बुक्स और ऑथर्स पहले कर लेते हैं। जेम्स ऑगस्टस हिकी का बंगाल गैजेट हो गया। गंगाधर भट्टाचार्य के बारे में बताया गया, उन्होंने भी बंगाल गैजेट लिखा है, कंफ्यूजन नहीं रखना यार। उनकी वीकली न्यूज़पेपर थी और जेम्स ऑगस्टस हिकी का जो था वो मैगजीन थी, तो ऐसे आपको क्लैरिटी रखना है। Weekly magazine James Augustus Hicky की, गंगाधर भट्टाचार्य का first Indian to start the newspaper कौन थे, बंगाल गैजेट स्टार्ट करने वाले गंगाधर भट्टाचार्य थे। क्लियर हुआ। राजा राममोहन रॉय, तो अब जैसे आप देखोगे रिलीजियस रिफॉर्म वाला टॉपिक जो चालू होता है तो इंडिया में प्रोमिनेंट रिफॉर्मर थे राजा राममोहन रॉय, जिन्होंने अपना न्यूज़पेपर चालू किया था संबंध कौमुदी 1821 में। और इसी न्यूज़पेपर को काउंटर करने के लिए, ठीक है, जो हिंदू ऑर्थोडॉक्स थे, ठीक है, जो राजा राममोहन रॉय को काउंटर करना चाहते थे, उन्होंने समाचार चंद्रिका करके अपना न्यूज़पेपर चलाया, ठीक है, उन्होंने समाचार चंद्रिका करके अपना न्यूज़पेपर चलाया। फिर आगे जैसे देखोगे तो दो और न्यूज़पेपर स्टार्ट हुए थे, वो कौन कौन से थे, दो पर्शियन न्यूज़पेपर हुए थे स्टार्ट, जामे जहाननामा और शमशुल अकबर, सॉरी अखबार। ये कब हुए थे, ये हुए थे 1822 में। एक गुजराती न्यूज़पेपर शुरू हुआ था जिसका नाम था बॉम्बे समाचार, गुजराती न्यूज़पेपर बॉम्बे समाचार नाम। तो मेरे दोस्त महाराष्ट्र और गुजरात तो इंडिपेंडेंस के बाद अलग हुआ, पहले वो एक ही प्रोविंस था। तो गुजराती भाषा में जो चलने वाला न्यूज़पेपर था उसका नाम था बॉम्बे समाचार, जो कि 1822 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। फिर क्या है, फिर रिलीजियस रिफॉर्म में नीचे आओगे ना तो देखो ये ऑथर्स नहीं है, लेकिन मैंने कवर करते चला उसी में कि जब इस्लामिक एम्परर्स का फॉल हो गया था, क्रिश्चियंस पावर में आ गए थे, तो जो मुस्लिम उलेमास वगैरह थे, आगे उलेमा कौन है बताऊंगा, ठीक है। तो उन्होंने जैसे अगर आप देखोगे 1867 में देवबंद सेमिनरी उत्तर प्रदेश में चालू हुआ था, और ये देवबंद सेमिनरी का काम क्या था, ये फतवा इशू करते थे फॉर मुस्लिम्स, कि मुस्लिम्स को एक रिलीजियस ऑर्डर दिए जाते थे और ये फतवा प्रिंट होते थे। तो देवबंद सेमिनरी का क्या काम था, तो वो फतवा प्रिंट करते थे, रिलीजियस ऑर्डर प्रिंट करते थे मुस्लिम मासेस के लिए, ठीक है। फिर क्या है, फिर जैसे आगे बढ़ोगे तो आ, ये सारा सेक्शन कवर करने के बाद में न्यू फॉर्म्स ऑफ पब्लिकेशन वगैरह में एक दो नाम है वो मैंने आगे इंक्लूड करें, वो वो हु इज हु करके टॉपिक डाल दिया अपन ने। बाकी फिर जैसे ऑथर्स की बात करेंगे तो राज सुंदरी देवी अगली इंपॉर्टेंट ऑथर है, जिन्होंने अमर जीवन नाम से फुल लेंथ ऑटोबायोग्राफी लिखी थी विमेन वाले सेक्शन में, और इनके ऊपर क्वेश्चन भी आया है पहले भी, तो ये ध्यान रखना राज सुंदरी देवी का अमर जीवन। फिर और भी कुछ महिलाओं के नाम है, तो अब वो सारी महिलाओं के अलग अलग, देखो कंफ्यूजन यहां हो जाता है कि महिलाओं के बहुत सारे नाम दिए हैं, कैलाश भाषिनी देवी दिया, ताराबाई शिंदे दिया, पंडिता रामाबाई दिया है, किसको किसको याद रखें। तो कैलाश भाषिनी देवी, ताराबाई शिंदे, पंडिता रामाबाई, इनको उस कंटेक्स्ट में ध्यान रखना कि प्रोमिनेंट विमेन रिफॉर्मर्स थी जिन्होंने राइटिंग मतलब ऐसा सब कुछ लिखा विमेन के प्लिथ के बारे में, अनटच मतलब विमेन विडोहुड के बारे में, इन सारी चीजों के बारे में लिखा, अनटचेबिलिटी नहीं, ठीक है। तो ये प्रोमिनेंट विमेन राइटर्स थी, ठीक है, रोट अबाउट विमेन्स लाइफ। फिर आ, फिर जैसे आप देखोगे तो वही विमेन के बारे में लिखने वाले एक और प्रोमिनेंट अंकल जो थे वो थे राम चड्डा, उनकी बुक का नाम स्त्री धर्म विचार, ध्यान रखना, उन्होंने स्त्री धर्म विचार लिखा जो ये बताते थे कि महिलाओं के लिए कोड ऑफ कंडक्ट क्या रहना चाहिए। और वैसा ही महिलाओं के ऊपर लिखने वाली और भी किताबें चली, तो जैसे खालसा ट्रैक्ट पंजाब में था जो कि बुकलेट्स इशू करता था on the good qualities of women, ठीक है, कि विमेन के अंदर ये ये क्वालिटीज होना चाहिए। सिमिलरली आप जैसे देखेंगे तो बंगाल में भी एक ऐसे एरिया था सेंट्रल कलकत्ता में, बटाला पब्लिकेशन। ये बटाला पब्लिकेशन का काम क्या था, तो सेंट्रल एरिया मतलब सेंट्रल कलकत्ता का एक एरिया जो कि डिवोटेड था किस चीज के लिए, वही पॉपुलर बुक्स प्रिंट करने के लिए। तो सारा आपको समझ में आ रहा है कि कौन कौन सी बुक्स कहां क्या है। उसके बाद आगे बढ़े तो ज्योतिबा फुले, इन्होंने गुलामगिरी लिखी, ध्यान रखना किसके लिए, तो अब जैसे जो लास्ट वर्कर वाला सेक्शन आ जाता है वहां से कौन कौन सी बुक्स और उनके नाम है, ज्योतिबा फुले ने गुलामगिरी, लक्ष्मीनाथ, ठीक है, बेज बरुआ। अब ये कौन है, देखो ये बहुत सारे बच्चे मिस कर जाते हैं। तो जो मैं आपको बता रहा था ना कि पिछले साल एक पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आया था, तो वो यही आया था कि ये कौन है, तो ये लक्ष्मीनाथ बेज बरुआ है, ठीक है, जो कि प्रोमिनेंट आसामी राइटर थे। और इन्होंने क्या है, जैसे ग्रैंड ग्रैंडमा टेल्स, तो दादी की कहानियां होती ना, तो वो सारी एक साथ कंपाइल करी थी बूरी आयर साधु के नाम से, ठीक है। तो ग्रैंडमा टेल्स जो है इन्होंने कंपाइल करी थी, तो ये उनका वर्क था। पिछले साल पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन आया था लक्ष्मीनाथ बेज बरुआ के ऊपर, तो थोड़ा सा उस कंटेक्स्ट में ध्यान रख लेना ये नाम इनका, ठीक है।
काशी बाबा कानपुर मिल वर्कर थे जिन्होंने छोटे और बड़े का सवाल लिखा। कंफ्यूजन मत रखना, ज्योतिबा फूले उन्होंने गुलामगिरी लिखी थी, सब्जेक्ट वही था कि जो अनटचेबिलिटी के ऊपर लिखा उन्होंने, ठीक है। छोटे और बड़े का सवाल में भी सब्जेक्ट वही था क्योंकि वर्कर्स, ठीक है, लिख रहे हैं, पुअर पीपल लिख रहे हैं, तो काशी बाबा। वैसे ही सुदर्शन चक्र के पेन नेम के अंडर में क्या होता है, सच्ची कविताएं, ये भी कानपुर मिल वर्कर ने लिखी सारी सच्ची कविताएं, और वो जब कंपाइल की गई under the name of Sudarshan Chakra, ठीक है। बाल गंगाधर तिलक लास्ट, जैसे जो बुक और न्यूज़पेपर वगैरह के बारे में बताया गया चैप्टर में, तो वो है बाल गंगाधर जिन्होंने केसरी लिखा, ठीक है। बाल गंगाधर जिन्होंने केसरी न्यूज़पेपर चलाया, वो आ, कह सकते हैं सेंसरशिप के बावजूद भी खुल के लिखते थे इंडियन नेशनलिस्ट मूवमेंट के बारे में। तो ये एक बार इस पर नजर दौड़ा लेना, पूरा अच्छे से देख लेना। देखो क्यों कर रहे हैं हम इतना, इतनी मेहनत इस पे क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इस चैप्टर से ऑब्जेक्टिव आने की पॉसिबिलिटी, अगर एक वीडियो से आपका एक नंबर दो नंबर का वो हो गया तो ये जीवन सफल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर बढ़ते हैं, आप देखो क्या है, हुज हु, तो कितागावा उतामारो जापानीज आर्टिस्ट थे, उकियो वुड ब्लॉक प्रिंटिंग और पेंटिंग्स का उन्होंने डेवलपमेंट किया था, ठीक है। मार्को पोलो एक नाम दिया गया है इस चैप्टर में, तो मार्को पोलो कौन थे, तो मार्को पोलो एक इटालियन एक्सप्लोरर थे who took the idea of wood block printing to Europe, ठीक है। तो वुड ब्लॉक प्रिंटिंग चाइना से जापान, बुद्धिस्ट मिशनरी लेके गए, बुद्धिस्ट मिशनरी के बाद में जैसे अगर आप देखोगे तो वो जापान चाइना इस क्षेत्र से यूरोप कैसे पहुंची, तो उसमें मार्को पोलो का एक इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन था। ये इटालियन एक्सप्लोरर थे जिन्होंने वुड ब्लॉक प्रिंटिंग को लेके गए थे, ध्यान आया चैप्टर में। फिर जोहान गुटनबर्ग का नाम है चैप्टर में। जोहान गुटनबर्ग कौन थे भैया, तो ये वही इंसान थे जिन्होंने तुम्हारा सिलेबस बढ़ाया है। क्यों? क्योंकि उन्होंने प्रिंटिंग प्रेस डेवलप करी और उन्होंने एक प्रिंट रेवोल्यूशन छेड़ दिया जिससे किताबें प्रिंट होना शुरू हुई, ठीक है। तो German goldsmith, inventor, printer and publisher, he introduced printing revolution with the his mechanical movable type printing press in Europe, ठीक, ध्यान रखना। एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूं कि जोहान गुटनबर्ग ने प्रिंटिंग प्रेस कब डेवलप करी थी, वो ईयर बताना कमेंट सेक्शन में, पीडीएफ में ऐड करके दे दूंगा, ठीक है, वो क्योंकि डेट पूछ लिया थी। मार्टिन लूथर, तो जैसे बताया 95 थीसिस लिखी, एक German professor theology, professor of theology मतलब क्या, धर्म के ऊपर विचारक थे वो, धर्म के ऊपर विचार करते थे, प्रीस्ट थे, ऑथर थे, जिन्होंने प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन शुरू किया। स्टेटमेंट्स हैं एक दो इस चैप्टर में, क्या, जैसे मार्टिन लूथर का स्टेटमेंट था, ये स्टेटमेंट है ध्यान रखना, printing is the ultimate gift of God and the greatest one. किसने स्टेटमेंट दिया? मार्टिन लूथर ने। वैसे अगर आप देखोगे तो एक नाम आता है मेनेक्यो का इस चैप्टर में। मेनेक्यो कौन था? तो एक मिलर था जो कि सिक्सटीन सेंचुरी इटली में आ, मतलब एक आम आदमी था, लेकिन जैसे प्रिंट एंड डिसेंट वाला जो टॉपिक है तो वहां पे मेनेक्यो का जिक्र होता है। मेनेक्यो क्या कर रहा था, उसने बाइबल के मैसेज को रीइंटरप्रेट किया जिससे रोमन कैथोलिक चर्च के लोगों को बुरा लग गया था, फिर उसको पनिश किया था, ध्यान है। तो मेनेक्यो प्रोमिनेंट पर्सन हो गया है। सारी personalities, all authors names in their context, तो अब ये ऑथर नेम नहीं एक तरह से, लेकिन ऑल प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज कह सकते हैं अपन, मैं चेंज कर दूंगा, ऑथर नहीं है, ठीक है, all prominent personalities in their context, कि वो क्यों चैप्टर में उनका नाम आया है, ठीक है। फिर क्या आता है, इरास्मस। अब इरास्मस तो सर पढ़ा ही नहीं कहीं पूरे चैप्टर में, मैंने भी नहीं पढ़ा, ठीक है। पॉइंट लेकिन क्या है कि वो बॉक्स जो है ना, तो वो बॉक्स में कहीं कहीं कुछ कुछ डिटेल्स दिए और जिसके मुझे कभी कभी कहीं कहीं क्वेश्चन दिख गए और बच्चे बहुत सारे सवाल भी पूछते। तो मैं आपको बता देता हूं कि एक लैटिन स्कॉलर थे जिन्होंने कैथोलिक रिफॉर्म किया, जैसे मार्टिन लूथर ने कैथोलिक चर्च को रिफॉर्म किया ना, तो वैसे ये भी एक कैथोलिक रिफॉर्मर थे जिन्हों जिन्होंने कैथोलिक चर्च के एक्सेस को क्रिटिसाइज किया, लेकिन वो प्रिंट को पसंद नहीं करते थे। ये ध्यान रखना, वो प्रिंट को पसंद नहीं करते थे और उनकी बुक का नाम क्या है, अगाडे अदागेस, ठीक है, जिसमें उन्होंने बताया है। नहीं भी ध्यान रखोगे तो भी चल जाएगा, लेकिन मैंने एक बार नोट्स में डाल दिया ताकि आपके दिमाग में रहे कि इरास्मस कौन था, ठीक है। फिर क्या है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बता रहा हूं मैं आपको। Thomas Paine, Voltaire, Jean Jacques Rousseau, ये नाम कहीं दिखे तो ध्यान रखना कि वो फिलोसोफर्स थे। जैसे हमने रीडिंग मेनिया वाले टॉपिक में भी पढ़ा है कि फिलोसोफर्स के आइडिया डिस्कस किए जाने लगे थे। जैसे हमने एक और टॉपिक में पढ़ा है क्या कि फ्रेंच रेवोल्यूशन में फिलोसोफर्स ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, तो यही वो फिलोसोफर्स थे, Thomas Paine, Voltaire, Jean Jacques Rousseau, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लुइस सेबेस्टियन मर्सियर, ठीक है। Tremble therefore tyrants of the world, ये स्टेटमेंट किसने दिया? लुइस सेबेस्टियन मर्सियर ने दिया है। एक ऑथर थे जो बताते थे कि प्रिंट के अंदर बहुत पावर है, ठीक है। तो the printing press in the world is the most powerful engine of progress and public opinion, is the force that will swipe despotism away. तो ये बता रहे थे कि प्रिंट की मदद से बदलाव लाया जा सकता है, वो चीज, ठीक है। रिचर्ड एमहोफ की अगर बात करें तो रिचर्ड एमहोफ की अगर हम बात करें ना, तो रिचर्ड एमहोफ कौन है? एक नाम ये भी दिया गया। तो जो इनोवेशंस हो रहे थे नाइनटीन सेंचुरी में, तो ये वो बंदा था जिसने क्या किया, पावर ड्रिवन सिलेंड्रिकल प्रेस को परफेक्ट किया था। ध्यान आया, जिससे अब क्या है कि ज्यादा तेजी से newspapers वगैरह प्रिंट किए जा सकते थे। इसके अलावा जैसे अगर आप इंडियन कंटेक्स्ट में देखेंगे तो हुज हु में क्या आ जाएगा, आ, अभी एक और है, जैसे एक तीन नाम और दिए बुक में, Jane Austen, George Eliot, George Eliot और बॉर्नेट सिस्टर। तो ये विमेन ऑथर है। जैसे हम यूरोप वाले चैप्टर के पार्ट में पढ़ते हैं ना कि विमेन वर्कर और चिल्ड्रन, तो उसमें आपको देखने को मिलता है कि विमेन ऑथर जो थी, तो विमेन ऑथर्स के बारे में बताया गया। तो इनकी राइटिंग जो है, आ, मतलब ये लिखती थी, पढ़ती भी थी और लिखती भी थी, और ऐसा लिखती थी कि महिलाएं कैसी होना चाहिए, ठीक है। तो सशक्त महिलाएं होना चाहिए, वो वाली चीज है। फाइन। फिर उसके बाद में प्रिंट कम्स टू इंडिया, तो उसमें हमने जीन उसके बारे में पढ़ लिया, जेम्स ऑगस्टस हिकी के बारे में, जेम्स ऑगस्टस हिकी के बारे में पढ़ लिया। लेकिन आपको ये समझना होगा कि वॉरेन हेस्टिंग का भी नाम आता है एक। वॉरेन हेस्टिंग कौन था? तो जेम्स ऑगस्टस हिकी जब कंपनी ऑफिशियल्स के बारे में लिख रहा था तो उसको पनिश करने वाला व्यक्ति कौन था? वॉरेन हेस्टिंग था, ठीक है। First governor general of Bengal presidency in the British India who persecuted Hicky, ठीक है, मेरे मुंह से निकल गई वाले हिकी को, ठीक है। फिर क्या है, उलेमास कौन है? जैसे तो मैंने वही बताया कि उलेमास लीगल स्कॉलर्स है इस्लाम के और शरिया लॉ के, ठीक है, मतलब जो इस्लामिक लॉज होते हैं। फिर राजा रवि वर्मा का एक नाम आता है बुक में। राजा रवि वर्मा एक इंडियन पेंटर थे। जब नए नए फॉर्म ऑफ पब्लिकेशन आ रहे थे तो राजा रवि वर्मा की पेंटिंग्स को लोग यूज करने लगे थे, ठीक है। तो राजा राजा रवि वर्मा की पेंटिंग ध्यान रखना, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन अगर आ जाए तो राजा रवि वर्मा इंडियन पेंटर थे, ठीक। फिर जैसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर, इसके अलावा जैसे जो नाम थे वो बताइए मैंने तुम्हें, ताराबाई शिंदे वगैरह, राजसुंदरी देवी और आ, सब कुछ, ठीक है। वैसे अगर आप देखोगे तो और कुछ नाम भी दिए गए कि महाराष्ट्र में बी आर अंबेडकर और ईवी रामास्वामी नायकर जो थे, तो इनकी बुक नहीं है कोई, लेकिन चैप्टर में नाम क्यों है, क्योंकि इन्होंने खुल के लिखा है अबाउट द कास्ट इनइक्वालिटीज, ठीक है, और इनके राइटिंग्स को पढ़ा जाता था, ठीक है। तो लास्ट वाले टॉपिक से वही लक्ष्मीनाथ बेजबरुआ के बारे में जैसे मैंने बताया ना, बुरी आयर साधु उनकी बुक थी, और ये क्या एक आसामी लिटरेचर के एक प्रोमिनेंट राइटर थे। फिर प्रिंट एंड सेंसरशिप वाला टॉपिक जो है तो उसमें बाल गंगाधर तिलक का नाम दिया, उनका न्यूज़पेपर केसरी पता चली गया। उसके अलावा दो और नाम दिए हैं, एक दिया है गवर्नर जनरल बेंटिक का, तो गवर्नर जनरल बेंटिक कौन था, ठीक है, जिसने ओल्ड प्रेस लॉज को revise किया, जैसे हिकी जैसे लोगों के ऊपर कंट्रोल करने के लिए कलकत्ता कोर्ट कोर्ट ने क्या किया था, एटीन ट्वेंटीज में स्ट्रिक्ट लॉज ले आया था, तो वो स्ट्रिक्ट लॉज को इजी करने के लिए जो लॉज revise करवाए थे ना, इजी करवाए थे जो, वो थे गवर्नर जनरल बेंटिक, और वो लॉज को फॉर्म करने वाला व्यक्ति था थॉमस मकॉले, ठीक है। बाल गंगाधर तिलक, इसके बाद में नीचे जो नाम है केसरी, उनका न्यूज़पेपर था, वो तो बता ही दिया मैंने तुम्हें, ठीक है। इसका ये जो पीडीएफ है, ठीक है, मुझे पता है तुम पीडीएफ में ज्यादा इंटरेस्टेड हो, तो पीडीएफ तुम्हें Telegram पर भी दे दे रहा हूं मैं, और ड्राइव लिंक भी दी है डिस्क्रिप्शन में, तो वो ड्राइव लिंक से भी आप पीडीएफ ले सकते हो, और ऐप पे भी डाल दूंगा मैं नेक्स्ट टॉपर्स वाले, ठीक है। ये सारा सब कुछ हो गया। इसके अलावा आप देखो हमारा क्या बच रहा है, ज्योग्राफी का सेशन बच रहा है, इकोनॉमिक्स का सेशन बच रहा है। I am trying my best कि वो दोनों सेशन भी कंप्लीट कर ले, तो एटलीस्ट ये तो हो जाए पूरा कंप्लीट हो जाए। आज एक वीडियो तुमसे प्रॉमिस किया था, all video in one video, वो शायद मैं दे नहीं पाऊंगा क्योंकि अभी मैराथन का टाइम हो गया है, तो वाला वीडियो अपन कल दे देंगे तुम्हें, ठीक है। तो रोड मैप का वीडियो रोज रात में देता हूं, लेकिन थोड़ा थोड़ा उसमें माइनर चेंजेस हो ही जाते हैं, एक्सट्रीमली सॉरी फॉर दैट. एक और चीज मेरे दिमाग में क्या आई थी, हाँ, इस जब हमारे चारों मैराथन्स हो जाएंगे, इंपॉर्टेंट वीडियोस जो देना था वो दे दिए, तो उसके बाद में एक सेशन अपन मॉर्निंग में एग्जाम से पहले लेंगे, जिसमें मैं तुम्हें पूरा का पूरा पेपर बता दूंगा कि यहां से तो ये छोड़ के जाने मत, मतलब वो ऐसा नहीं कि कोई आ, मतलब जोक्स अपार्ट अगर हम बात करें तो वो ऐसा है कि दैट इज माई एक्सपीरियंस कि यार ये टॉपिक्स तो सुबह एग्जाम से पहले करके चले जाओ बच्चों, हो सकता है कि इसमें से क्वेश्चन आ जाए, ठीक है। चलो तो मिलते हैं मैराथन सेशंस में, तब तक अपना ध्यान रखो, मुस्कुराते रहो। अभी के लिए साइन ऑफ करता हूं, signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.